उलझन में थी मैं देर तक कि कैसे खुद को आंक लूँ। उलझन में थी मैं देर तक कि कैसे खुद को आंक लूँ, तुझ में ही खुद को देख लूँ या खुद में खुद को झाँक लूँ। दुनिया की बातें सोच के कदम ये अपने थाम लूँ या सुन के उनकी वाणी को उन्हीं को राह मान लूँ। कहे वो जो ना हो सके करके वही दिखाऊँगी, मिलूँगी अगर मिट्टी में तो भी जड़ें मजबूत कर जाऊँगी, जड़ें मजबूत कर जाऊँगी। नमस्कार दर्शकों, मैं खुशबू गैरोला आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे कार्यक्रम साहित्य यात्रा में। दर्शकों, हर बार की तरह इस बार भी हमारे साथ होंगे एक वरिष्ठ साहित्यकार और इस कार्यक्रम के माध्यम से हम चर्चा करेंगे उनकी साहित्य यात्रा पर। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि समाज के हर क्षेत्र में नारी बखूबी कर रही है और आज जो अतिथि हमारे साथ मौजूद है उन्होंने ये साबित कर दिखाया है कि महिलाएँ साहित्य के क्षेत्र में भी पीछे नहीं हैं। तो आपके इंतज़ार को मैं खुशबू गैरोला करती हूँ खत्म और मिलवाती हूँ आपको हमारे आज के अतिथि से। स्वागत करती हूँ हमारे आज की अतिथि वरिष्ठ साहित्यकार कुसुम भट्ट जी का।
नमस्कार।
कुसुम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। कुसुम जी, वैसे तो आपके साहित्य पर हम ये पूरी चर्चा करेंगे ही और आपने एक, आप एक प्रेरणा के स्रोत हैं सभी महिलाओं के लिए कि महिला चाहे तो हर क्षेत्र में आगे बढ़ सकती है, लेकिन हम शुरुआत यहीं से करना चाहेंगे कि आपका जन्म कहाँ हुआ?
जी, मेरा जन्म पौड़ी गढ़वाल के एक छोटे से गाँव में हुआ, जो बहुत पिछड़ा हुआ गाँव है, अभी भी है।
हाँ जी।
और पढ़ाई लिखाई भी मैट्रिक तक तो वहीं हुई, फिर शादी हो गई, फिर पढ़ाई बाद में हुई।
हाँ जी। जी।
बच्चे भी पाले और साथ साथ पढ़ाई भी की।
तो वहाँ से आपकी क्या साहित्य यात्रा का आरंभ बचपन से ही हुआ या फिर आगे जाके ऐसा कुछ हुआ जिसने आपकी ज़िंदगी को एक नया मोड़ दिया, कह सकते हैं?
साहित्य यात्रा का तो जैसे बचपन में आ, मुझे लगता था कि कोई जैसे ऋषि वेद वेद की ऋचाएँ ऐसे बुदबुदाते हैं तो ऐसे मुझे लगता था कि कुछ है और मेरे भीतर है कुछ, लेकिन उस कुछ के लिए कोई कोई मार्ग नहीं था।
हाँ जी। जी। हाँ जी।
इतने पिछड़े हुए गाँव में जहाँ लड़कियाँ पढ़ती नहीं थी, केवल मैं जाती थी दूर स्कूल
हाँ जी।
जो इंटर तक था। और इतने लंबे रास्ते को लांघ के मैं जाती थी जहाँ सांप, जहाँ बंदर, जहाँ बहुत ख़राब था मतलब रास्ता, और मैं अकेली जाती थी और और कोई पढ़ने के लिए सात आठ गाँव में कोई और लड़की नहीं जाती थी।
हम्म। पढ़ने के लिए। हाँ जी।
फिर बहुत देर में जब मैं एट्थ में चली गई तब एक लड़की आई मेरे साथ, तब हम दोनों जाते थे।
जी।
तो पढ़ाई का तो कुछ माहौल नहीं था आज से उतने साल पहले।
पर आपके परिवार वालों ने आपका अ, आपको आगे बढ़ने के लिए उन्होंने अपना सपोर्ट दिया आपको?
नहीं, कुछ नहीं किया मेरे परिवार वालों ने।
आप पढ़ने जाती थी उस समय पर?
हाँ नहीं, मैं मेरे परिवार वालों ने कुछ नहीं किया, मुझे बहुत शिकायत है। और मैंने जिद करके मैंने कहा मुझे तो पढ़ना ही है।
हाँ जी। हाँ जी।
और मेरी जो पीछे की बहन है उसको कहा कि तुम पढ़ोगे नहीं, उसने कहा मैं तो खेती बाड़ी कर लूँगी, कोई बात नहीं।
हाँ जी।
और मैंने कहा मुझे पढ़ना है, मुझे पढ़ना नहीं है तो मुझे जीना भी नहीं है। तो मैंने कहा चाहे दूर हो, कितना दूर है, पर मुझे तो पढ़ना ही है। फिर शादी हो गई, पंद्रह साल में तो शादी हो गई है।
हाँ जी।
तो
तो आपकी साहित्य यात्रा के आरंभ की यदि हम बात करें, तो वो शुरू कब हुआ?
वो तो जब पत्रिकाएँ मैं पढ़ती रहती थी, हमारे घर में पत्रिकाएँ आती, धर्मयुग वगैरह आती थी, तो उसको पढ़ पढ़ के और कुछ बीज जो बचपन में पड़ गए होंगे कि साहित्य यात्रा इस तरह शुरू हुई कि एक विरोध, विद्रोह जिसको कहते हैं, आ, मेरे भीतर बहुत विद्रोह था।
हाँ जी। जी। हाँ जी। जी। हाँ जी।
इस तरह का विद्रोह था कि इतनी छोटी सी उम्र में, खेलने की उम्र में, पढ़ाई की उम्र में मेरी शादी कर दी, ज़बरदस्ती मेरी शादी कर दी। मैं तो मना कर रही थी, हाँ कहीं कि मुझे तो शादी करनी ही नहीं है, मुझे तो बड़े काम करने हैं।
वो बात मन में थी कहीं न कहीं जो आपकी लेखनी में दिखी। हाँ जी।
और दूसरा ये था कि जो लड़कियाँ हैं इनको कितना हीन माना जाता है। लड़कियों को माएँ इतना, लड़कों को अपने बेटों को इतना दुलार करती हैं, उन पर ही उनका भविष्य टिका रहता है। और लड़कियों लड़कियाँ कुछ नहीं है, पंद्रह सोलह साल में इनकी शादी कर दो, भगा दो, है ना।
हाँ जी।
इनको खाना बनाना आना चाहिए, खेती बाड़ी का आना चाहिए।
उस समय की और आज की स्थिति में आपको कुछ अंतर नज़र आता है?
हाँ, बहुत अंतर आता है, बहुत अंतर। अब अब नहीं है लड़कियाँ, अब इस तरह नहीं है। अब तो अपना आ, मतलब अपने जिद से वो सब कुछ कर सकती हैं।
हाँ जी।
तो मेरे मेरे हाँ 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 काफ़ी है, क्योंकि जब जब मैं थी तब तो मुझे बहुत नीचे किया जाता था, बहुत डिस्करेज जिसको कहते हैं, चाची ताई माँ ऐसे ऐसे कुछ कुछ थी।
पहले जो सोच थी लोगों की शायद लड़कियाँ कुछ नहीं कर पाती, आज वो काफ़ी हद तक बदल चुकी है। हाँ जी।
और तो माँ भी थी, माँ भी थी कि तुम कुछ तुम खेती बाड़ी नहीं करी, पढ़ाई का क्या है।
हाँ जी। जी।
माँ भी ऐसे कहती थी कि अगर माँ के बेटे मेरे जैसे होते तो वो खूब तारीफ करती उनकी, लेकिन मेरे लिए क्या था कि चुप रहना, कुछ नहीं बोलना किसी को भी, और शादी करके चुपचाप सेवा करनी है सबकी और नाम कमाना है।
जी। ऐसी स्थिति होने के बावजूद भी आपने पढ़ाई तो की ही, साथ में आपने शादी के बाद क्या लिखना शुरू किया आपने जैसे कि कहा?
हाँ हाँ, मैंने पढ़ाई की। हाँ, शादी के बाद भी पढ़ाई की, इंटर किया, बीए किया, एमए किया, और लिखना तो बहुत बड़ी उम्र में किया, जब मैं जब मैं थर्टी एट साल की थी तब से मेरा लिखना शुरू हुआ।
अच्छा, हाँ जी। अच्छा।
तो पहली कहानी मेरी नाइन्टी नाइन में छपी थी अमर उजाला में।
तो कहाँ से आपको प्रेरणा मिली कि हाँ, लिखना चाहिए मुझे और वो भी इतने समय बाद हम कह सकते हैं?
नहीं, प्रेरणा कहीं से नहीं मिली।
हाँ जी।
प्रेरणा तो पत्रिकाओं, जो पत्रिकाएं मैं पढ़ती थी, मैं पढ़ती थी खूब, मुझे पढ़ने का बहुत शौक था, कुछ नहीं मिले पर पढ़ना है ज़रूरी, और अच्छा लगता था।
जो आप पढ़ते थे। हाँ जी।
जैसे लेखिकाओं की फ़ोटो देखा या लेखकों की, कि लगता था ये तो फरिश्ते हैं, कुछ नया कहने जा रहे हैं।
हाँ जी।
और इनके होने से ये पृथ्वी है, इनके होने से समाज अच्छा बनेगा।
हाँ जी।
और एक मेरे भीतर व्यवस्था के खिलाफ था कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, सत्ता के खिलाफ, व्यवस्था के खिलाफ, और जो अवांछित था, जो भी चीज़ें अवांछित थी कि ऐसे नहीं होना चाहिए।
हाँ जी। जी।
एक मनुष्य जीवन को जिसमें खिलना है, एक बच्ची को या लड़के तो खैर उदंड थे, उनके प्रति तो मुझे अच्छा नहीं था कि ये लड़के और लड़कों से मेरा बहुत विरोध है।
हाँ जी।
तो हम, मुझे अपने परिवार वालों से भी हाँ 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 आज की बहुत है, अब अब ठीक है, अब तो हम्म
बहुत बदलाव आ चुका है कुसुम जी, तब की स्थिति में और आज की स्थिति में बहुत बदलाव है। अब लोगों की सोच बदलने लगी है और शायद लड़कियों ने ही आप जैसे आपने इतना कुछ किया है साहित्य के क्षेत्र में, ऐसे हर क्षेत्र में महिलाएँ आगे बढ़ रही है और साबित कर रही है खुद को कि नर और नारी एक समान है।
हम्म हम्म हाँ।
और इसके अलावा आपने बहुत सी कविताएँ और कहानियाँ लिखी हैं ख़ास तौर पर, उसके बारे में हमें बताइए।
हाँ, शुरू शुरू में तो कविताएँ लिखी मैंने। क्या हुआ कि मुझे अपने ज़िंदगी से कुछ भी अच्छा नहीं था, उदास, जब जो लिखने की प्रक्रिया है, बहुत उदास थी मैं अपनी ज़िंदगी से कि मेरा जीवन क्या है, मेरा तो ख़त्म हो गया, क्योंकि बच्चे पालना ही मेरा मकसद नहीं है दुनिया में आने का।
हाँ जी।
मैं, मुझे कुछ और चीज़ के लिए भेजा गया, लेकिन वो चीज़ क्या है वो हो नहीं रहे, वो रास्ता मिल नहीं रहा है, वो भीतर से कुछ फूट नहीं रहा जो फूटना चाहता था, क्योंकि दबाया जाता था ना, जैसे जैसे दबाया, अगर पौधा है, पौधे को खाद पानी दो तो वो उगेगा, उसको धूप पानी चाहिए।
जी। हाँ जी।
तो ऐसे ही सृजनकार को भी, चाहे वो, चाहे वो कला हो, चाहे साहित्य हो, तो उसको भी प्रेरणा की ज़रूरत होती है। तो जब ये बोला जाता था कि तुम केवल घर के काम के लिए हुई हो, सेवा करने के लिए, तो विद्रोह की एक चिंगारी फूटती भीतर, क्या हूँ मैं, मैं क्या हूँ, मैंने सोचा, अपने को सोचती थी,
बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा। बिल्कुल। सबको आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहन की ज़रूरत पड़ती है।
पड़ती है, लेकिन स्त्री को ऐसा समझा जाता उसका कोई अस्तित्व ही नहीं है, कोई वजूद नहीं।
हाँ जी। जी।
तो क्या मेरा कोई वजूद नहीं है? मैं इन बच्चों की माँ और एक आदमी की पत्नी हूँ, बस यही मेरा वजूद है।
जी।
तो मेरे अंदर बहुत विद्रोह फूटा, फिर मैं भीतर ही भीतर होता रहा, जैसे चेतना का कि एक शून्य में जैसे कि क्या है मेरी ज़िंदगी, कुछ भी नहीं है, बहुत हाँ कि क्या है।
जी। बहुत से विचार आते हैं मन में।
फिर एक दिन ऐसे ऐसे मैं बहुत रोई, ऐसे साक्षात्कार जैसा हुआ कि नहीं नहीं मैं कुछ और के लिए बनी हूँ और ये रास्ता आगे मिलने वाला है। और
तो उसके बाद आपने अ, लिखना शुरू किया।
तो उसके बाद एक कविता फूटी। तो इस तरह जैसे है।
हम जानना चाहेंगे आपकी पहली रचना कौन-सी थी, जो आपने लिखी?
अब वो रचना तो ये थी कि पुरुषों के विरोध में थी वो, जो पहली फूटी वो याद भी नहीं है, वो है हाँ हाँ कि तुम मुझे वो समझो, कि तुम मुझे तो मानवी भी नहीं समझ रही, ना मुझे देवी समझो, ना मुझे देह समझो, मादा समझो, इस तरह का, और केवल मुझे अपनी तरह मनुष्य समझो, इस तरह की वो कविता थी, याद भी नहीं है अब।
आपके मन का जो क्रोध था या गुस्सा था समाज के प्रति, पुरुषों के प्रति। कोई भी आपकी जो पसंदीदा कविता हो, उसकी कुछ पंक्तियाँ अगर आप सुना पाएँ आज हमें तो बहुत अच्छा लगेगा।
हम्म। अब पसंदीदा तो मुझे अपना नहीं आता, मुझे तो बहुत महान लेखकों का पसंद आता है, पर अपना मैंने भी कविताएँ लिखी हैं और खूब छपी हैं।
हम उत्सुक हैं आपकी साहित्य यात्रा जानने के लिए, तो आपकी कुछ पंक्तियाँ सुनने को मिलेगी तो हमें बहुत अच्छा लगेगा।
हाँ तो तो कविताएँ तो छपी, कविताएँ लिखी, कविताएँ खूब छपी अच्छी अच्छी पत्रिकाओं में, जो प्रमुख पत्रिकाएँ, प्रतिष्ठित पत्रिकाएँ, लेकिन कविताओं से तो मैं उतनी खुश नहीं हूँ, क्योंकि कविताएँ जो है, कविताओं को साधना पड़ता है, है ना।
हाँ जी। जी। हाँ जी।
और फिर जब मुझे पता चला कि मैं कविताओं में जो मैं कहना चाहती हूँ वो बात पूरी नहीं हो पा रही है, तो मैं कहानी की ओर मुड़ी।
हाँ जी।
पहले तो कविताएँ लिखी बहुत कवि, बहुत पत्रिकाओं में, जो भी जो भी आज की जो मेन पत्रिकाएँ उसमें सब सब में मैं छपी हूँ और खूब प्रशंसा भी होती रही और लेखकों के उस समय तो चिट्ठियाँ आती थी।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो उसके बाद मैंने कहा मे, मेरा ये नहीं है, तो कविता तक ही नहीं है, तो कहानी के लिए हाँ हाँ।
हाँ जी, फिर आपने कहानियाँ लिखी। कविता की पंक्तियाँ, स्वागत है कुसुम जी।
अलाव जलाने को तो, तोड़नी थी, अलाव जलाने को तोड़नी थी, तुम्हारे बताए रास्ते पर चलती रही आंख मूंद कर।
वाह!
मेरी यातना का इतिहास लिखा जा रहा था अंतरिक्ष के चप्पे चप्पे पर।
बेहतरीन। इतिहास लिखा जा रहा था। आहा!
दो पंख खुलने थे, मंडरा रहे थे क्षितिज पर बाज। बाज माने ये जो रोकते हैं हमारी प्रतिभा को।
बहुत प्यारा। जो आगे बढ़ने से रोकते हैं।
हम्म बंधे रहे कुछ बीज विश्वास के, जो हमें अपने भीतर विश्वास होता है अपने अस्तित्व पर।
आत्मविश्वास होना बहुत आवश्यक है।
हम्म।
जी।
चेतना की गांठ से नहीं हुए स्खलित।
वाह!
आत्मा के बीचों बीच फड़फड़ा रहा था नालंदा के खंडरों में दफन था जो शब्द।
हाँ। वाह!
नालंदा के खंडरों में था जो शब्द।
दफ़न जो था शब्द।
तो मुझे ऐसे भी लगता था कई बार सप, सपने में ऐसे मुझे दिखा कि मैं, मेरा जो पिछला जन्म है, मैं मानती हूँ ये सब जो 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 शास्त्रों में लिखा हो कि जन्म होता है, तो मुझे लगता है मैं नालंदा नालंदा में जन्मी थी मैं पहले, तो ऐसे मुझे दिखता था।
हाँ जी। जी।
तो उसके बारे में मैंने कविता लिखी है, अभी वो मिली नहीं थी इसलिए।
हाँ जी।
आत्मा के बीचों बीच फड़फड़ा रहा था नालंदा के खंडरों में दफन जो शब्द।
शब्द।
अलाव जलाने को तोड़नी थी चीड़ की पिर्री लकड़ी। चीड़ होता है ना, उसमें पहाड़ में जो वो जलाते चिल्ला बोलते हैं उसको, तो एकदम से झड़ता है झर ऐसा।
वाह! हाँ जी। जी।
झर जलती सतह पर आग, आग मतलब आत्मा की सतह पर आग जलती, भटकती रही बसुली की खोज में।
वाह! हाँ जी।
बसुली जिसको उस लकड़ी को काटते हैं, इसका बहुत गहरा अर्थ है।
जी। जी।
जो लकड़ी को काटते हैं, छोटी सी होती है ना कुल्हाड़ी जैसी कुल्हाड़ी।
जी।
भटकती रही बसुली की खोज में काल से परे।
वाह! बहुत बेहतरीन पंक्तियाँ कुसुम जी आपकी।
समय की दीवार पर उखड़ी थी कील, समय की दीवार पर उखड़ी थी कील, बीच में रुक गई टिक टिक घड़ी की सुई।
आहा! कील।
वाह! बहुत प्यारा।
बर्फ के पहाड़ में तब्दील हो गया भाप वाला इंजन। जो भाप था, जो भीतर से हो रहा था, तो वो बर्फ।
हाँ जी। बहुत ही सटीक पंक्तियाँ आपने लिखी है और गहराई, इसका अर्थ जो है वो बहुत बेहद बहुत गहरा है और बेहद खूबसूरत तो आपकी ये पंक्तियाँ हैं ही।
हम्म,
अच्छा कुसुम जी, आपने कहा कि आपने पहले कविताएँ लिखी कुछ और उसके बाद आप कहानियों की तरफ आपका रुख मुड़ा।
हम्म, अभी ये कविता पूरी नहीं हुई है, पर कोई बात नहीं, आप पूछिए। हाँ अच्छा, हाँ, तो जालिमों के हाथों शहीद हो रहा था शब्द,
नहीं, स्वागत है मैम। हाँ, हाँ।
उसके गिरते झरते पंखों को समेट बुनने लगी थी सुबह का उजाला।
जी।
जो जो नोच रहे थे उसको आ, उसको उठा के, उसको बटोर के जो उजाला बुनना था, शब्द बुनता है उजाला।
जी।
समय ने करवट बदली, ठीक उसी वक्त एक कविता ने जन्म लिया।
वाह!
जब समय ने करवट बदली तो ठीक उसी वक्त एक
ये आपकी पंक्तियाँ सुनकर मेरे मन में एक बहुत मैं उत्सुक हूँ जानने के लिए कि कब जन्म लेती है आखिर एक कविता या कहानी?
कविता ने जन्म लिया। पहाड़ का पहाड़ का शिला पर साधना लीन, ऋषियों ने उसका नामकरण नहीं किया अभी। देख रहे हैं आप उसका उत्सव, शब्द का उत्सव।
खूबसूरत।
ढोल नगाड़ों का भीषण शोर वह बिगुल बजाता।
जी।
शब्द का ऐसे उत्सव है, क्योंकि शब्द में वो रोशनी है जो हमें रास्ता दिखाती है, जो दुनिया को बदलने की जिसमें शक्ति है, वो शब्द वो हमारा हथियार है।
हाँ, हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल कुसुम जी। हाँ जी। अब आते हैं उस पर कि कविता कब एक जन्म लेती है, आपको क्या लगता है? कविता या फिर आपने कहा कहानियाँ आपने ज़्यादा लिखी है, तो कब जन्म लेती है एक कहानी?
हम्म। कविता हो या कहानी हो, कविता को तो जैसे होता है कि साधना, कविता को साधना मुझे थोड़ा मुश्किल लगा।
हाँ जी।
कविताएँ बहुत पढ़ी हुई हैं लेकिन मैं संतुष्ट नहीं हूँ।
जी।
तो द कहानी में क्या होता है कि कहानी जब जन्म लेती है, पहले तो कोई हमें कोई जैसे कहीं पर कोई चीज़ कौन जाती है, इतना बड़ा जीवन है, इतना समाज है, तो घर घर में कहानी है, तो हर चीज़ नहीं कौन थी, कोई कोई चीज़ हाँ
जी। बिल्कुल। हमारे जीवन में बहुत सी हर बोल सकते हैं हर मोमेंट में हमें कहानी मिलती है कुछ ना कुछ लिखने के लिए।
कहानी है। तो जो भीतर कौन जाता कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, इसको इस तरह होना चाहिए था, क्यों हुआ ऐसा, विद्रोह जैसा बढ़ जाता है और वो फिर कोई चीज़ है, कोई बीज पड़ जाता है उसका कहानी का, तो वो बहुत दिनों तक पकता रहता है भीतर ही भीतर।
हाँ जी। जी।
जैसे बोलते हैं ना ताप ऐसे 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 हो रहा है भीतर आत्मा में, जब वो पूरी तरह से हो जाता है तब वो निकलने के लिए बाहर होता है कि अब इसको कागज़ पर उतरना चाहिए और ये मेरे बस में नहीं है, ये कब उतरेगा, मैं कभी जब कोशिश करूँगी तो वो नहीं उतरेगा, लेकिन जब उसे उतरना, हाँ।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। आगे बढ़ते हैं कुसुम जी, इसी अ, कड़ी में हम आगे बढ़ते हैं, साहित्य यात्रा पर चर्चा करने वाले हैं। तो आपकी जो पुस्तकें हैं जो प्रकाशित हुई है कहानी संग्रह, उसके बारे में हम चर्चा करना चाहेंगे।
हम्म।
कौन-कौन सी, कौन सी आपकी पहली थी, कितनी अभी तक प्रकाशित हो चुकी है?
मेरी कुल चार किताबें हुई हैं, अभी ज़्यादा नहीं हुई है, कुल चार किताबें और दो और आने वाली हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
तो एक ये सबसे पहले ये हुई थी सामायिक प्रकाशन से, जेम्स वार्ड की केतली, और ये चर्चित भी हुई, खूब चर्चित भी हुई।
केतली।
ये इसका जो शीर्षक है जेम्स वार्ड की केतली, ये हंस में ये कहानी आई थी और खूब चर्चा में, इसकी वजह से मैं चर्चा में आई।
हाँ जी।
लोगों ने मुझे मैसेज, हाँ, चिट्ठियाँ भेजनी, खूब चिट्ठियाँ भेजनी शुरू की।
जी, बहुत पसंद किया इस किताब को।
और
इसके बारे में कुछ बताइए, किस तरह की कहानियाँ इसमें हैं?
इसमें है स्त्री की हैं, ज़्यादातर तो स्त्री की हैं।
क्या स्त्री के संघर्ष को भी आपने लिखा है अपनी कहानियों में, कविताओं में?
हाँ, स्त्री स्त्री के संघर्ष को ही लिखा है।
जी।
पहाड़ में जिस तरह स्त्रियों की हालत है और वो कितना संघर्ष करती हैं और उनको घर में कैसे समझा जाता है।
जी।
पुरुष तो उनको पायदान समझते हैं।
जी।
अब आप थोड़ा सा जो अब आपकी जनरेशन वो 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 ठीक है, वो अच्छा अच्छा समझते हैं, लेकिन उस समय पहले जैसे मेरे पिताजी मतलब मेरे हाँ हाँ दादा नाना के ज़माने के, माँ के ज़माने के, तो उस समय तो स्त्रियों को स्त्रियों का कोई वजूद ही नहीं।
अब तो बदलाव है ही, आप उस समय की हाँ जी। उस समय समय के साथ बदलाव आता है, बदलाव की एक लहर आती है समाज में। और इसके अलावा बाकी जो आपकी पुस्तकें हैं, तो उसमें आप जो कहानियाँ लिखती हैं या फिर जो प्रकाशित हुई है या फिर जो आने वाली है, तो उसमें आप किन विषय पर लिखना पसंद करती हैं?
हम्म। ये पहले तो मैंने स्त्री विमर्श पर ही लिखा, लेकिन अब दूसरी चीज़ों पर है।
जी।
थोड़ी सी चीज़ वो होती है, बाकी तो कल्पना होती है अपनी।
हाँ जी।
बाकी लेखक ऐसे, हाँ, कल्पना के पंखों पे उड़ते हैं।
कल्पना के पंख उड़ने के लिए चाहिए कविता या कहानी को।
कहानी, हाँ, कल्पना भी है, यथार्थ भी है, फिर सच्चाई भी है थोड़ा सा, और वो स, वो ऐसा सच है हमारे जीवन का सच कि वो वो क्या देना चाहता है पाठक को, या हमको उससे क्या मिलता है, क्या प्रकाश मिलता है, आगे का रास्ता क्या है।
हाँ जी। हाँ जी। जी। तो आपकी जो आने वाली पुस्तकें हैं, जिस पर जो आने वाली है, प्रकाशित होने वाली है, क्या वो भी कहानी संग्रह है या फिर कविता संग्रह?
हम्म। हाँ, वो एक कविता संग्रह है, उसकी आँख का पानी।
हाँ जी। हाँ, हाँ, बेहद खूबसूरत शीर्षक।
उसका, हाँ, उसकी आँख का पानी, वो दो लाइन की एक कविता है जो शीर्षक है। तो उसको नरेश सक्सेना जी ने रचना उत्सव में, रचना समय में छापा था। तो उन्होंने कहा था रिस्क की कविता है ये कि आपको लोग कहेंगे कि ऐसे क्यों लिख दिया, कि वो वो ऐसे है, अगर मुझे थोड़ा मतलब पूरी तरह से तो नहीं पता याद है अभी।
हाँ जी। बहुत इंतज़ार रहेगा हमें उसका।
हम्म।
और इसके साथ-साथ आप उपन्यास पे भी काम कर रही हैं।
उपन्यास में भी काम कर रही हूँ।
हाँ जी।
और ये है वो, एक तो मेरी कहानी संग्रह अभी आने वाला है, ये पिघल रही है बर्फ़, जल्दी आ जाएगा।
हाँ जी। पिघल रही है बर्फ़। आहा।
और कविता भी वो उसकी आँख का पानी।
आगे बढ़ते हैं आपकी साहित्य यात्रा की इस चर्चा पे।
हम्म।
तो कुसुम जी, जब आपने लिखना शुरू किया होगा तो ऐसे कौन से साहित्यकार थे जिनसे प्रेरित होकर आपने लिखना शुरू किया?
नहीं, साहित्यकार साहित्यकार तो बहुत देहरादून में भी है।
अक्सर होता है जब हम लिखना शुरू करते हैं या किसी भी क्षेत्र में जब हम अपना पहला कदम रखते हैं तो कहीं ना कहीं से हम प्रेरणा लेते हैं।
हाँ। हम्म। हाँ, कहीं ना प्रेरणा तो क्या है, पर यह है कि मुझे अच्छा लगा था कि कुछ लोग जिनको कहानी शब्द से इतना प्रेम है।
हाँ जी।
सुभाष पंत जी हैं, डॉक्टर जितेंद्र भारती हैं, जितेंद्र ठाकुर जी हैं, उनको बुला लिया होगा आपने, मिले होंगे।
जी। जी।
अरुण असफल हैं, विजय गौड़ हैं, राजेश सकलानी है, कवि हैं, उनको भी बुलाया था, अच्छे कवि हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
और गंभीर सिंह पालनी जी हैं।
हाँ जी।
तो उन लोगों ने उनके साथ में मतलब जैसे होता है कि कोई बच्चा पाठशाला है तो उसमें सीखता है।
जी।
हालाँकि उन्होंने कुछ नहीं बताया, उन्होंने आलोचना की, खूब कट्टर आलोचना की, इतनी चीर फाड़ मेरी रचनाओं की हुई, लेकिन मुझे कभी बुरा नहीं लगा, मुझे अच्छा लगा।
बिल्कुल।
तो इस तरह आदमी सीख सकता है। तो बीज तो मेरे भीतर ही रहा होगा, लेकिन ये आलोचना भी अच्छा काम कर जाती है अपना।
बिल्कुल। हाँ जी।
और हाँ और जो तारीफ़ प्रशंसा होती है वो कभी कभी क्या होती है कि थोड़ी बहुत ठीक होती है हाँ कभी कभी घातक भी साबित होती है।
बिल्कुल, बहुत अहम भूमिका निभाती है साहित्य में तो। हमारे लिए ही घातक साबित हो सकती है, क्योंकि गलतियाँ जब तक इंसान को अपनी गलतियाँ पता नहीं चलेगी, तो वो सुधार नहीं कर पाएगा अपनी गलतियों हाँ जी।
हाँ पता नहीं चलता। हाँ हाँ तो इतने सालों से मैं उन लोगों के साथ हूँ और जो मेरे अगले, अगला संग्रह आएगा, पिघल रही है बर्फ़, वो मैंने उनके ही नाम किया है, संवेदना के साथियों के लिए।
हाँ जी। जी। यदि बात की जाए आपकी उपलब्धियों पे, तो किन-किन उपलब्धियों का ज़िक्र आप करना चाहेंगी कुसुम जी?
हम्म। उपलब्धि तो मैं कुछ भी नहीं मानती अभी, लेकिन जो सम्मानित हुई थोड़े बहुत पटना में, उज्जैन में वाचस्पति सम्मान मिला और नेपाल में सम्मानित हुई, मेरठ में सम्मानित हुई, दिल्ली में प्रेमचंद उत्कर्ष संस्था द्वारा मुझे प्रेमचंद सम्मानित किया गया प्रेमचंद के नाम से, प्रेमचंद साहित्य सम्मान
हाँ जी। हाँ जी। प्रेमचंद साहित्य सम्मान।
साहित्य सम्मान।
जी।
और अभिव्यक्ति एक संस्था है दिल्ली में तो वो उसमें विदुषी हैं सौ महिलाएँ हैं उसमें, बहुत विदुषी हैं वो, पढ़ने का खूब है उनको।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
और तो उन्होंने मुझे बुलाया वहाँ पर तो उन्होंने भी सम्मानित किया और उन्होंने मेरी सौ किताबें मंगाई, सबके लिए सौ किताबें, अमन प्रकाशन से जो मेरा
इतना उनको पसंद आया आपका लिखा हुआ।
हाँ मेरा लिखा हुआ पसंद आया और ये नदी की उंगलियों अमन से आया और चंद्रकांता जो लेखिका है, वरिष्ठ लेखिका हमारी उन्होंने उस पर बहुत अच्छा कमेंट्स किया, लिखा कि कुसुम भट्ट जो है चुपचाप स्त्री विमर्श पर बिना झंडा उठाए काम कर रही हैं, लोगों की तरह नहीं है।
हाँ जी। नदी की उँगलियों के निशान। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। जी। आप एक उदाहरण हैं सच में कुसुम जी, सभी महिलाओं के लिए।
हाँ।
कुसुम जी आपके लिए क्या परिभाषा होगी? अगर एक पंक्ति में हम जानना चाहें आपके लिए साहित्य क्या है?
मेरे लिए साहित्य क्या है? एक अच्छा मनुष्य बनना,
आहा!
एक अच्छा मनुष्य, एक संवेदनशील मनुष्य, एक जो व्यवस्था है, एक दुनिया में जो है स्त्री के प्रति, सबसे पहले तो स्त्री का ये है कि स्त्री क्यों है, उसको क्यों समझते हैं?
बेहतरीन।
जो है प्रकृति ने तो दो ही प्राणी बनाए हैं, या तो वो स्त्री है, दो लिंगी बनाए हैं, स्त्री या पुरुष।
बिल्कुल।
तो स्त्री के साथ इतना भेदभाव क्यों है?
बिल्कुल।
तो ये मेरे लिखने का जो मकसद है कि ऐसा नहीं होना चाहिए।
हाँ जी।
तो हम ऐसे तो बदल नहीं सकते, सत्ता को भी हम ऐसे बदल नहीं सकते। जो लोग काबिज हैं सत्ता पर, तो वो तो उनकी जो मर्जी होती है वो करते हैं।
बिल्कुल।
तो हम लिख ही सकते हैं जो अवांछित चीज़ों को हटाने के लिए, व्यवस्था के खिलाफ और हिंसा के खिलाफ।
बिल्कुल।
किसी भी अत्याचार के खिलाफ, है ना, हर चीज़ को एक खूबसूरत दुनिया बनाने के लिए मेरे लिए साहित्य है। तो
और शब्दों की ताकत के बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? क्योंकि साहित्य की जान यदि बोल सकते हैं तो वो शब्द हैं।
सब शब्दों की ताकत है। प्रेमचंद ने कहा था कि शब्द जो शब्द जो है वो सत्ता के आगे चलने वाली मसाल है।
हाँ जी।
तो मैं भी यही मानती हूँ। तो मुझे तो लगता है कि साहित्य से बहुत कुछ बदलता है, अब बदला है।
हाँ जी। जी।
जब हम साहित्यकार एक
के बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? क्योंकि साहित्य की जान यदि बोल सकते हैं तो वो शब्द हैं।
सब शब्दों की ताकत है। प्रेमचंद ने कहा था कि शब्द जो शब्द जो है वो सत्ता के आगे चलने वाली मसाल है।
हाँ जी।
तो मैं भी यही मानती हूँ। तो मुझे तो लगता है कि साहित्य से बहुत कुछ बदलता है, अब बदला है।
हाँ जी। जी।
जब हम साहित्यकार एकजुट होकर और ये मसाल उठाएँगे शब्दों की और हम कहेंगे कि इस तरह नहीं नहीं, इस तरह व्यवस्था इस तरह होनी चाहिए जिसमें सब जी सके आराम से, छोटा बड़ा कोई भेदभाव न हो, न जाति का नहीं।
साहित्य यात्रा के ऐसा कोई किस्सा जो आप आज हमारे दर्शकों को बताना चाहते हो?
किस्से तो क्या है, अभी वो तो बहुत हैं छोटे मोटे किस्से। मुझे जब मैं लिखती रहती थी, मैं छत में लिखती थी, मैं सोशल वर्क भी करती थी और और लेखन भी था।
हाँ जी। जी।
आ, तो
आपने लिखने के साथ-साथ आपने बताया कि आपके लिखने की शुरुआत जो हुई, वो शादी के बाद हुई।
हाँ, बहुत देर में जब बच्चे बड़े बड़े हो गए।
तो हाँ जी, तो कैसे आपने मतलब चुनौतीपूर्ण रहा होगा, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी?
हाँ।
आपको घर भी सँभालना था और अ, साहित्य को तो वक़्त देना ही था और आज भी आप लगातार लिख रही हैं।
हम्म। किचन में काम करते करते ऐसे डायरी में ऐसे लिख लेती, ऐसे घूमता रहता, तब अच्छा था लिखने के लिए।
हाँ जी। वही अगर मन आपका हो और खुद पर विश्वास हो तो कहीं भी आप पहुँच सकते हैं ज़िंदगी में।
हाँ, क्योंकि मैं अकेली थी। हाँ हाँ, तो वैसे घूमता रहता था, मैं काम करती थी जैसे बर्तन वाली है वो करती।
हाँ जी। और कुसुम जी, अगर एक पंक्ति में हम जानना चाहें कि आपका युवाओं के लिए जो लिखना शुरू कर रहे हैं, उनके लिए एक सुझाव क्या होगा?
हाँ। हम्म। युवाओं के लिए तो मेरा सुझाव पहले खूब पढ़े, खूब पढ़े हैं, और अपनी हिंदी से, अपनी भाषा से प्यार करें और कलात्मक चीज़ों से प्यार करें और खूब पढ़ें, सबको पढ़ें, जो महान लेखक हुए उनको पढ़ें और पढ़ना आवश्यक है।
हाँ जी। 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 पढ़ना बहुत आवश्यक है, किताबों की अहमियत साहित्य में बहुत है।
और मन में ये सोचे कि हमें ये जो व्यवस्था है बदलनी है, कि जीवन ऐसा नहीं होना चाहिए, जीवन।
हाँ जी। बिल्कुल। बदलाव की लहर शब्दों के माध्यम से ही लाई जा सकती है।
हाँ हाँ हाँ।
कुसुम जी, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका हमारे कार्यक्रम में आने के लिए। मैं उम्मीद करती हूँ सबको पसंद आया होगा। दर्शकों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारा कार्यक्रम बेहद पसंद आया होगा और हमारे जो अतिथि ने आपको एक सुझाव दिया है वो याद रखिएगा कि किताबें पढ़ना बहुत आवश्यक है और शायद वही है साहित्य के प्रति आपका पहला कदम, और यदि आप में आत्मविश्वास है तो आप सफलता ज़रूर पाएंगे।